आपने एक एपी को तो समझ लिया कि एक Arithmetic Progression क्या होता है, आपने वहाँ पे फर्स्ट टर्म को भी समझा, नेक्स्ट कुछ टर्म्स भी कैलकुलेट करी, आपने कॉमन डिफरेंस भी बताया कि उन टर्म्स के बीच में क्या होता है। लेकिन अगर हम उसी एपी में सिर्फ फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस का यूज़ करके किसी भी एक रैंडम टर्म के बारे में बताना चाहें कि वो टर्म क्या होगी, लाइक अगर हमें फर्स्ट टर्म के बारे में पता है और हमें कॉमन डिफरेंस पता है और हमसे किसी ने पूछ लिया कि उस Arithmetic Progression में और वी कैन से उस एपी में सेवेंटी थर्ड टर्म क्या होगी, वन ट्वेंटी फिफ्थ टर्म क्या होगी, तो हम सिंपली ऐड करके तो उसे नहीं बता सकते कि हम ऐड करते रहें और फिर सेवेंटी थर्ड टर्म उसे कैलकुलेट करके बताएं, या फिर ऐड करते रहें और उसे हंड्रेड से ज़्यादा कोई अगर एक टर्म हमसे पूछी गई है तो उसे बताएं। ये हम एक सिंपल फॉर्मूले से भी कर सकते हैं जो हमने प्रीवियसली देखा भी था। लाइक हमने nth टर्म कैलकुलेट करी थी, वो होती है A N is equals to A plus N minus one into D. N यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपको कौन सी टर्म जाननी है। लाइक अगर आप फर्स्ट टर्म देखना चाहते हैं तो एन हो जाएगा फर्स्ट, अगर आप टेंथ टर्म देखना चाहते हैं तो एन हो जाएगा यहाँ पे टेन, अगर आप सेवेंटी थर्ड टर्म देखना चाह रहे हैं तो एन यहाँ पे हो जाएगा सेवेंटी थ्री। और अगर हम सेवेंटी थर्ड टर्म की ही बात करें तो ए सेवेंटी थ्री हमारे पास होगा A plus seventy three minus one into D, और we can say A plus seventy two D. So आप इजीली, अगर आपको ए और डी पता है तो आप इजीली ये बता सकते हैं कि आपकी सेवेंटी थर्ड टर्म क्या होगी। और इसी चीज़ का हम यूज़ करते हैं और कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं और इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझते हैं।